आपका फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel engine study 85 में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं जो अभी आरटीओ सब इंस्पेक्टर की जिस भर्ती निकली है, उसमें जो 2013 में विगत भर्ती आई थी उसका सेकंड पेपर जो कि है जीके जनरल नॉलेज और everyday science का। यहाँ आप देख सकते हैं कि जो प्रश्न पत्र आया इसका समय था दो घंटे और पूर्णांक थे सौ। इन सभी को आज हम हल करने जा रहे हैं। आज तकरीबन हम तीस प्रश्न हल करेंगे जो सारे के सारे इंडिया जीके के होंगे। उसके बाद में जो भी राजस्थान जीके आएगा उससे संबंधित हम कल आगे नेक्स्ट क्लास में अपने उसको कंप्लीट कर लेंगे। तो चलते हैं आज का अपना पहला प्रश्न। किस देश ने क्रीमिया को अपने में शामिल कर लिया था? तो हमें ध्यान रखना है कि कौन से युद्ध में शामिल किया था। सीधे हम उत्तर की ओर चलते हैं तो यहाँ आएगा दो नंबर रूस के साथ। किस देश ने क्रीमिया को अपने में शामिल कर लिया है? तो वह था रूस। चलते हैं प्रश्न नंबर दो की ओर। निम्न में से किस राज्य में लोकसभा की सर्वाधिक सीटें हैं? तो हमें पता है जो राज्य बड़ा होगा उसमें सीटें ज़्यादा होगी। तो सबसे बड़ा राज्य पहले कौन सा था? उत्तर प्रदेश। तो सबसे ज़्यादा लोकसभा की सीटें किसमें थी? उत्तर प्रदेश में। प्रश्न नंबर तीन की ओर बढ़ते हैं। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? ये 2013 के प्रश्न है। तो यहाँ उस टाइम कौन थे? 2013 में थे वी एस संपत। प्रश्न नंबर चार की ओर चलते हैं। माई स्टोरी के लेखक कौन है? माई स्टोरी के लेखक कौन है? तो यहाँ क्या हुआ, ये प्रश्न डिलीट हो गया। क्या हुआ? डिलीट हो गया, क्योंकि इसमें क्या किया कि उस प्रश्न का ऑप्शन ही नहीं दिया। प्रश्न नंबर पाँच में चलते हैं। भारत के संविधान की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? तो भारत के संविधान की महत्वपूर्ण विशेषता है कि भारत क्या है? प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। एकल नागरिकता, दल विरोधी अधिनियम, नामधारी राज्य अध्यक्षता, ये कुछ ऐसा ही बिंदु हैं। अगर सभी बातें ध्यान से देखी जाए तो एक नंबर पॉइंट में हमारे सभी बातें निहित होती है। तो चलते हैं आगे प्रश्न नंबर छः की ओर। भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन हो सकता है। भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन किस तरह से करते हैं अपने?
कि इसकी कोई अवधि नहीं होती, तो इसलिए इसका उत्तर आएगा कितनी भी अवधि के लिए। प्रश्न छः का ऑप्शन नंबर चार करेक्ट होगा। चलते हैं प्रश्न नंबर सात की ओर। संसद के गठन में सम्मिलित क्या क्या होता है? हमें पता है संसद किससे मिलकर बनती है? लोकसभा, विधानसभा, राज्यसभा और संसद तीसरा इसमें सदन होता है। तो दो चीज़ों को अगर हम इसमें सम्मिलित कर दें तो हमारा संसद कंप्लीट हो जाता है। तो यहाँ आ जाएगा दोनों सदनों के साथ राष्ट्रपति, तो हमारा यहाँ क्या कंप्लीट हो जाएगा? संसद। अभी तक हमारे चैनल को किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, like और कमेंट जरूर करें ताकि हमें हमारी गतिविधि का पता चलता रहे। चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर, प्रश्न नंबर आठ पर। प्रश्न नंबर आठ है, प्रधानमंत्री एवं मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होते हैं। किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? प्रधानमंत्री किसका लोकाध्यक्ष होता है? हमें पता है लोकसभा का। तो यह उत्तरदायी किसके प्रति होंगे? लोकसभा के प्रति ही होंगे। चलते हैं प्रश्न नंबर नौ की ओर। राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? इसने प्रश्न पूछा है राज्य की कार्यपालिका शक्ति। तो राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें होती है? राज्य का सर्वश्रेष्ठ कौन होता है? राज्यपाल होता है। कौन होता है? राज्यपाल। और देश का कौन होता है? राष्ट्रपति। कौन होता है? राष्ट्रपति। तो हमारा आंसर तीन नंबर सही रहेगा। इसी तरह ही आगे प्रश्न नंबर दस नंबर था जो इसमें डिलीट हो गया था। अपने चलते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह की ओर। निम्न में से कौन सा देश एशियन का सदस्य नहीं है? एशियन का सदस्य नहीं है तो यहाँ उत्तर आएगा उत्तरी कोरिया। प्रश्न नंबर बारह, जब अनुच्छेद तीन सौ बावन भारत के संविधान के अंतर्गत देश में आपातकाल की घोषणा की जाती है तब मौलिक अधिकार स्थगित नहीं किया जा सकता। कौन सा मौलिक अधिकार है जो तीन सौ बावन में जब आपातकाल के हमने तीन पढ़े हैं, तीन सौ बावन, तीन सौ चौपन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ। तो तीन सौ बावन के अंतर्गत कौन सा हमारा मौलिक अधिकार है जिसका मतलब कि <clears throat> हमारे स्थगित नहीं होता है? तो इसका क्या आंसर आना चाहिए साथियों? इसका आएगा जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार पे किसी प्रकार का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है। प्रश्न नंबर चलते हैं अपने तेरह पर। उस राष्ट्रपति का क्या नाम था जो लोकसभा के अध्यक्ष मतलब कि स्पीकर भी रह चुके हैं? प्रश्न नंबर तेरह, तो इसका आएगा <clears throat> नीलम संजीव रेड्डी, मतलब कि एन संजीवा रेड्डी, जिसका पूरा नाम था नीलम संजीव रेड्डी। तो इसका आंसर क्या होगा कि जो दोनों लोकसभा के अध्यक्ष व स्पीकर, उसके साथ राष्ट्रपति भी रह चुके हैं। प्रश्न नंबर चलते हैं अपने चौदह पर। नगर पालिकाओं एवं पंचायतों को संवैधानिक दर्जा किस किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया? तो ये किसमें है? सभी को पता है, अनुच्छेद दो सौ तिरालीस। किसमें? दो सौ तिरालीस में। पंचायतों का जो हमें पता है तो ये किसमें? दो सौ तिरालीस में। नगर पालिकाओं के अध्यक्ष का चुनाव होता है। नगर पालिका अध्यक्ष का चुनाव किस तरह से होता है? प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा, अप्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा, वरिष्ठ नागरिकों द्वारा, स्वतंत्रता सेनानियों द्वारा। तो हमें पता है ये नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा, हमें इन दोनों में से एक को लेना है। तो सीधा का सीधी बात है, नगर पालिका के अध्यक्ष का चुनाव प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा होता है। चलते हैं प्रश्न नंबर सिक्सटीन पर। निम्नलिखित में से हिमालय का दर्रा कौन सा नहीं है? हिमालय का दर्रा इसमें से कौन सा नहीं है? तो यहाँ जोजिला है, बेनी हिल है, बुर्जिल है, तो थाल घाट दर्रा इसका नहीं होगा। चलते हैं प्रश्न नंबर सत्रह पर। उत्तर पश्चिमी भारत में शीतकालीन वर्षा का कारण क्या होता है? उत्तर पश्चिमी, जैसे अपने राजस्थान में बैठे हैं तो राजस्थान भारत के उत्तर पश्चिमी दिशा में अवस्थित है, तो इसमें जो शीतकाल की वर्षा होती है, जिसे अपने क्या कहते हैं, गोल्डन ड्रॉप्स कहते हैं या मावठ कहते हैं, तो जो रबी की फसल के लिए बहुत लाभदायक होती है, वो किसका कारण होता है? तो यहाँ हम किसका कारण बताएंगे? पश्चिमी विक्षोभ, क्या जिसे अपने बोलते हैं वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, पश्चिमी विक्षोभ के कारण। ये राजस्थान जीके का प्रश्न मान लो, इसी के साथ भारत का भी हो गया। प्रश्न चलते हैं अट्ठारह नंबर पर। चंदन की लकड़ी के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध राज्य कौन सा है? तो चंदन हमें पता है कहाँ होता है, कर्नाटका में होता है। कहाँ होता है? कर्नाटका में। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर उन्नीस। उन्नीस पर देखो, खनिज तेल उत्पादक क्षेत्र कौन सा नहीं है? या आप देखोगे अंकलेश्वर खनिज उत्पादक है, डिगबोई है, मुंबई हाई है और एक कोची नहीं है। कोची क्या है? बंदरगाह है, बंदरगाह है, न कि एक तेल उत्पादक क्षेत्र। इसी तरह ही प्रश्न नंबर बीस, बीस में है श्वेत क्रांति के जनक कौन से हैं? ये हम बहुत पहले पढ़ते आ रहे हैं। श्वेत क्रांति का जनक वर्गीज कुरियन को कहा जाता है। किसको? वर्गीज कुरियन को। चलते हैं प्रश्न नंबर ट्वेंटी वन पर।
यहाँ लिखा है प्रवाल द्वीप है, कौन सा? कोरल आइसलैंड। प्रवाल द्वीप कौन सा है? तो प्रवाल द्वीप इसमें कौन सा आएगा? लक्षद्वीप है, जो एक प्रवाल द्वीप है। इसी तरह प्रश्न नंबर बाईस, बाईस में है धौलाधार श्रेणी किसका अंग है? वह है धौलाधार हमें पता है एक हिमालय का अंग है, ये हमें क्लियर है। अब ये बताना है कि ट्रांस हिमालय का है, आंतरिक हिमालय का है, लघु हिमालय का है या शिवालिक पहाड़ी का है। तो हमें पता है जो धौलाधार श्रेणी है वो लघु हिमालय का एक अंग है। तो यहाँ आंसर नंबर हमारा दो करेक्ट हो जाएगा। चलते हैं प्रश्न नंबर तेईस की ओर। प्रश्न नंबर तेईस में है सह्याद्री का दूसरा नाम क्या है? सह्याद्री, सह्याद्री का दूसरा नाम क्या है? इसका होगा पश्चिमी घाट। क्या? पश्चिमी घाट। अभी साथियों जो हमारा रिक्रूटमेंट आई है इसमें जो तैयारी हमें इंडिया जीके की बहुत अच्छे से करनी होगी, क्योंकि यहाँ से तकरीबन तीस से पैंतीस प्रश्न आते हैं और यही मेरिट बनाने में हमारी मुख्य भूमिका निभाएंगे, क्योंकि जो सबका कमज़ोर बिंदु होता है उसे हमें अपनी ताकत बनाना है। तो चलते हैं अपने अगले वाले प्रश्न पर, प्रश्न नंबर ट्वेंटी फोर पर। उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम है। उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम है। यहाँ आप देखोगे सभी चीज़ें दे रखी है, बोरघाट, थालघाट और पालघाट। तो यहाँ इसका सही क्रम जचाएं तो सबसे पहले आ जाएगा थालघाट, फिर बोरघाट, फिर पालघाट। सबसे पहले थालघाट, बोरघाट और पालघाट। उत्तर नंबर दो हमारा सही हो जाएगा। चलते हैं प्रश्न नंबर पच्चीस की ओर। कृष्णा नदी के डेल्टा से कन्याकुमारी अंतर्द्वीप तक फैला तट क्या कहलाता है? प्रश्न को दोबारा पढ़ लो। कृष्णा नदी के डेल्टा से कन्याकुमारी अंतर्द्वीप तक फैला तट क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है कोरोमंडल। क्या कहलाता है? कोरोमंडल। आंसर नंबर तीन सही हो जाएगा। चलते हैं प्रश्न नंबर छब्बीस की ओर। गेहूं बोते समय सर्वाधिक उपयुक्त तापमान कितना होता है? जब हम गेहूं की या रबी की जो फसल होती है, उनालू जिसे बोलते हैं, उसकी जो तापमान क्या रहना चाहिए? तो इसके लिए 10 से 15 डिग्री तापमान पर्याप्त होता है। आंसर नंबर चार हमारा सही हो जाएगा। चलते हैं प्रश्न नंबर सत्ताईस की ओर। सही युग्म को बताना है कि कौन सा सही युग्म है। कोलार मैग्नीज, शिमोगा अभ्रक, झामर कोटड़ा जस्ता, आदिलाबाद लोहा अयस्क। तो आदिलाबाद लोहा अयस्क बिल्कुल सही हो जाएगा।
प्रश्न नंबर चलते हैं अट्ठाईस पर। अट्ठाईस में लिखा है कि हीरापुर, कुल्टी, बर्नपुर जिसकी इकाइयाँ हैं वह क्या है? तो ये सब किसकी इकाइयाँ हैं? भारतीय लोहा इस्पात कंपनी की है। किसकी है? भारतीय लोहा इस्पात कंपनी की है। प्रश्न नंबर ट्वेंटी नाइन पर चलते हैं। टर्सियर कोयला क्षेत्र जहाँ मिलते हैं वह कौन सा है? मतलब कि टर्सियर जो कोयल फील्ड है जहाँ मिलते हैं वह क्षेत्र कौन सा है? तो इसका आएगा काला कोट। कौन सा? काला कोट। आप यहाँ से सीधा से याद कर दो, कोयला क्या होता है? काला होता है, और काला होगा तो कहाँ मिलेगा? काला कोट में। तो आगे से भी अगर प्रश्न आए तो आपकी याद रहना चाहिए। प्रश्न नंबर तीस पर चलते हैं। तीस का निम्न में से एक जो सूती उद्योग का प्रमुख केंद्र नहीं है। तो सूती उद्योग का हमें पता है मुंबई है, कानपुर है, अहमदाबाद है, विशाखापट्टनम एक नहीं है, यही वह क्या आ गया? यह एक बंदरगाह आ गया। विशाखापट्टनम में क्या आ गया? बंदरगाह आ गया। तो चलो साथियों, आज हम सिर्फ तीस प्रश्न ही हल करेंगे। इसके बाद हमारे आगे आगे राजस्थान जीके के प्रश्न, जैसे अरब सागरीय अपवाह का अंग कौन सा है, जैसे कोठारी नदी, जवाई नदी, बनास नदी, बेड़च नदी। तो इसके लिए हमें क्या करना होता है, इस तरह से हमारा रा-, राजस्थान का नक्शा बनाना पड़ेगा। फिर हमें इस भागों में बांटना पड़ेगा। ये कौन सा आ गया? बंगाल की खाड़ी, ये आ गया अरब सागर। तो हमें हर एक चीज़ को क्लियर करते जाना है ताकि कल को हमें किसी प्रकार की दिक्कत नहीं हो। तो चलो साथियों, आज के लिए धन्यवाद, इतना ही। कमेंट, लाइक, शेयर जरूर करें ताकि हमें इसका परफॉर्मेंस मिलता रहे कि हमारे वीडियो को कितने लोगों ने अच्छा चाहा, और किसी प्रकार की त्रुटि हो तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।